नमस्कार शात्रगंड, सरस्रदी ग्रूप अप एजुकेशन में में परिवड़केश्टी आप सभी का पार्दी स्वागत करते हूँ आज हम देखेंगे लीक परिवर्तन, जो यहाँ पे हिंढ़ी या परण के लिए बहुत ऑच्छा परण है लीक परिवर्तन लीक परिवर्तन के बारे में आप टोब को पता है आप और गुजरा के में पढ़ जुके हैं जिसमें तीन लीख आते हैं पूलिंग और नपसदेंग, लेकिन हिंदी में केवल दूर ही लिंग आते हैं पूलिंग और श्ट्री लिंग तो जिसके बारे मैं अभ्याज करना है। यहां पे देखते हैं लिंग परिवर्ग दिखा है मैंने दुनिया के सारे प्राणियों को इन दो और गों में बाता सकता है दुनिया के सारे प्राणियों इसमें दो ही वर्ग है पुरुस वर्ग और स्क्री वर्ग इसमें यहां पे लिखा है सारे प्राणियाद आपको ऐसा हो denn मनुश्य प्लाव तो पता है मनुश्य भी एक प्राणी ही है तो इस दर्म यहां पे मेने उदाहण के तोर पे लिखा है दो अलग-अलग उदाहन दिये गए है इसमें स्त्री वर्ब और पुरुस्वर को अलगी लिखा है यहां पर मैंने दिखा है नर्द सब्द हो भुए पुलींग ही और यिसका स्त्रीलीं क्या होता है नारि शेर Tusag सेर्ही कुता तो वहां होता है कुतिया कुतिय अमया इसा नहीं बोल सकते इसका नियम है मैं बाद में आपको बता देती हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको उदावरा नहीं बताया है, यहाँ पे चुहा, तो उसका स्री लिंग होता है चुहिया, चुहिया, साप, सापी, मोर, मोरणी, तो यहाँ पे स्री वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व दोनों भीन है, तो इस प्रकार लिंग को परिवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर और समझना है जिसके कारण अगर आपको एग्णा में कोई भी लिंग परिवर्तन को प्रस्न पुछे तो इसमें आपको आजाएगा इस दिये सबसे पहला उसनियम है यहां पे लिखा है और कारन उलिंग सब्द के आपकारांट बनाने से बressofashioned princi बचाता जो ओ वाला सब्द लिखा है उसको आ लघा देते हैं तो बेसित नहीं बचैंगा तो वे किस तरह मैं ने लिखे हैं चाल सब्द बाल पतित, शिश्य और विवाहित तो यहाँ पे मैं उसको आलवा ले देखू तो ऐसे बाल है तो वहाँ पे मैं लिखू बाला, तो यह क्या हो गया स्त्रिलिंग, इसके बाद पतित, तो यहाँ पे होता है पतित पतित का क्या होता है पतित तीसरा है शिष्य, ये फुलिंग सब्स है इसका क्या हो जालेगा शिष्या चोथा है विवाथित, तो वहां पे विवाथिता आपको समझ मे आगया होगा, यहां पे अकारान फुलिंग सब्स है इसको आल शान बन जाएगे स्त्रिविन तो यह उमारा पहला निया में कि यदि कोई अकारांट पुलिग सब्द गहे। इसके पिछे ह। आ लगाएंगे तो वे स्टिरिलिंग बन जाता है। दूसरा निया मेरा है अकारांट पुलिग सब्द को इकारांट में बदलने के लिए। यह लगाएकöhतघलों दीरद्धरी, यह दीरद्धरी है, इसा होता तब यह अस्व होता, लेकिन ये दीरद्धरी है, तो यहां पे खाड़ाइत, जो ओव भाना सब्दर है, जो उसको उसको जो करेंगे? दीरद्धरी करेंगे, तो वे क्या हो जाएगा? स्ट्रिलिंग बन जाएगा यहां पे मैं बताती हूँ पुत्र तो यह अकरान दे तो यहां पे मैं लिख देती हूँ पुत्री तो यह क्या बन गया? स्ट्रिलिंग अब आपको भी आ गया है घिरन तो यहां पे घिरनी, स्ट्रिलिंग हो गया, तिसरा है नर्थक, जो नार्स था है, नृत्य करता है, उसको नर्थ को क्या करते हैं, नर्थक और नारी को क्या करते हैं, नर्थकी, चोध्रा है कुमार, तो और के बाद में जिया करेंगे, दिर्दरी, तो इस चाह हो जाता है कुमारी, तो इसी प्रकार, इसके दो नियम आपको याद रखने हैं, सबसे पढले हैं, और अगर इसमें आकारंग, पूलिंग हो, और इसमें आकारंग बना दे, तो वे स्ट्रिलिं हो जाएगा दूसरा नियम है अकारांद पुलिंग शब्द दिये गए है लेकिन इसके पीछे हम इकारांद यानि के दिर्ध ही लगा देते हैं तो वे भी हमारा त्या बन जाता है स्ट्रीलिंग बन जाता है दो नियम देखने के बाद हम तीसरा नियम देखेंगे यहाँ पर ज्यान से देखना आकारांद पुलिंग सब्द का इकारांद करने दोर वो स्ट्रीलिंग बनता है यहां पे मैंने लिखा है आकारान इसका भी दिर्धाई करने से स्रीलिंग होता है सबसे पेमें दुसरा निया मुहने देखाता है वे प्रहे आकारान हाँ उसके पीछे भी हम दिर्धाई करेंगे फिर भी वह स्रीलिंग बन जाएगा लेकिन अगर वे आकारान पुलिंग होगा और उसके बाद हम दिद्धाई करेंगे तो फिर भी वे भी पुलिंग हो जाएगा यहाँ पे मैंने लिखा है बेटा यहाँ पे आ तो किया पुलिंग है बेटा तो इसका हम स्रिलिंग कहते हैं दिद्धाई करान पता है तो वे बन जाएगा बेटी उसके बाद मामा तो ये भी आकाराद है तो क्या बन जाएगा? मामी तिसरा है दादा तो दादा आकाराद यहाँ पे ई लिखेंगे हम इसके पीछे तो दादी बन जाएगा और नाना तो उसी की तरफ क्या बन जाएगा? तो वे भी स्त्रीलिंग हो जाएगा और आकारान पुलिंग हो और इसके पीछे भी दिल्ध रही आए तो वे भी स्त्रीलिंग की बन्दा है जो जानियम में इसका प्राणी बाचक पुलिंग सम्नाओं के अंत में नी जोडने से अयाथर्ण नेकर ये सब्दों नी प्रक्रणिय जोडने से वे स्त्रीलिंग बढ़ाता है कि प्राणी बाचक सब्दों की आउद बता है Фुलिंग बड़ इसके पीछे की लिखना है नी अगर हम लिख दे तो वे क्या बंद्चाईगा बच जाएगा तो हम देखे हैं यहां पर मैं यह लिखा है more तो इसके पीछे नीव लिखते है मोर नीव हो गया श्रीलिंग बाद में है शेर तो शेर के यह लिखते है शेरी और तिस राह बुंट तो यहां पर क्या हो जाएगा इसका तो इसे प्रकार स्ट्रीलिंग और पुलिंगे नियम दिये गए इसके आगे का नियम है कुछ आकारान सब्दों में आनी प्रती जोड़ने से वे स्ट्रीलिंग वोजाता है कुछ आकारान सब्दों पुलिजी उसको क्या लगाते हैं आनी प्रति लगाते हैं तो रेस्तिरीलिंग वो जायेगा हुआ देखते हैं यहां पे अमने लिखा है नोखर तो राष्ट चो अक्षर है अ wonder इसके पीछ हम आनी लगते हैं देवरानी, वे भी स्रिलिंग हो गया, शेठ, शेठानी, उसके बाद जेठ, तो वहां पे क्या हो जाएगा, जेठानी, तो उसी प्रकार कुछ आकारान सब्दों के पीछे, आनि प्रत्य लगाने से वे स्रिलिंग हो जाता है, उसके बाद जाजोनियों है, कुछ अकारान प्रत्य लगाने, यह बस्वई है, इका प्रत्य लगाने से वे स्रिलिंग बनता है, यहां पर मैंने लिखा है शिक्षक, तो इका प्रत्य कैसे लिखते हैं इच्छी प्रकार? शिक्षिका, तो यहां पर इसके पीछे क्या आया? इका, बालक, तो आशको पता सब गया, इसमें क्या लिखने हैं मुझे? बालिका, नायको, तो यहां पर इका लिखाते हैं तो क्या हो जाएगा? नायका, और लेखक, तो क्या होता है? लेखका, तो उसी प्रकार, यहां पर इसा है और पुलिन सब्दों के पीछे क्या प्रत्य लगाने से यह सारा क्या बन जाएगा? स्ट्रिलिंग और यहां पर आकारान सब्दों है तो इसके पीछे आनी प्रत्य लगाने से भी वे स्ट्रिलिंग सब्दों बनता है साथ पानिया में हम देखते हैं कुछ इकारान पुलिन सब्दों में इनी प्रत्य लगने पर वे स्ट्रिलिंग बन जाएगा? कुछ ऐसे पुलिंग सब्द है जिसके बाद में इनी सब्द लगाते हैं हम प्रती लगाते हैं तो वेक्या बन जाएगा, स्ट्रिलिंग बन जाएगा यहाँ पे मैंने लिखा है पापी तो हम इसका क्या करेगे? पापी न इनी के बसोई उसके बाद सभ पाथी सभ पाथी न तो यह स्ट्रिलिंग बन जाएगा विद्यार्थी तो उसका क्या बन जाएगा? विद्यार्थी नी तो वेक्च्ट्रिलिंग हो गया और ब्रह्मचारी तो इनी और इनी अत्वा दोरों भी चलेगा तो यहां पर इसका हो जाएगा ब्रह्मचारीनी इसके बाद राज़वियंदे मान या पान प्रत्य योको मत्य या वत्य कर देने से क्या कर देना है मत्य या वत्य यहां पर लिखा है मान या वान किसी सब्द के पीछे मान लिखा हो या वान लिखा हो तो इसका हम क्या करेंगे वत्ती या मत्ती कर देते हैं तो वेव पुनिंग शब्द है वेवी स्ट्रिलिंग बन जाता है इस प्रकार में बताते हूं यहाँ पर मैं यह लिखा है स्री मान इसका मान ये तो मति भी खर सकते हैं रोति, तो स्री मति ऐसा तो यह वहता, क्या होता है? स्रीमति हो गए है स्री इसके बाद है भाग्यवान मान या वान तो अग्यव वति इसके बाद है रुपवान तो रुपवति लाश्ट में है गुणवान तो इसी प्रकार रुपवान का रुपवति होता है उसी प्रकार गुणवान का गुणवति हो जाएगा तो यहां में दो नियम मैंने बताए बाद में जो इकाराई पुलिम सब्द होगे इसमें इहीं प्रति लगते तो पाकी है तो यह वस्पव हो जाएगा वाखी नौँ सभपाठी का सभपाठी उसी प्रकार कोई सब्द लिखा है सब्द ले पीछे मान या वान व्ति लिखा हो और इसके पीछ तो इसके का आएका नियम जो है नौवा नियम कुछ पुलिंग सब्दों में आएंप्रती जोडने में पर हें स्त्री लिखा है यहां पे लिखा है कुछ ऐसे पुलिंग सब्त है तो जिसके पीछे हम आईन लगा देते हैं तो यह स्ट्रिलिंग बन जाएगा तो सबसे पहले मैं लिखा है पंडित, तो यह पुलिंग सब्द है, पंडित, तो किसको क्या लगा नहीं है? आई न, तो यहां पे मैं लिखती हूँ, पंडित आई, तो यह श्ट्रीलिंग बन रहे हैं, यहां पर है गुरू तो उसका क्या होता है गुरू आईन। लास्ट ए थाखुर तो इस में खरशो कुराईन नहीं लिखना है।ẽ याद रधना है आपको। खकुराइन मता है, खकुराइन नहीं होगा, ये बलती मत करना, तो यहना पेपे ने बताया, कुछ पुलिंग सब्दों एसे है, जिसके पिछे अगर नों आईन सब्द लगा जते है, तो वे सारा स्ट्रीलिंग मन जाएगे, यहना पेपे पंडिताई, गुरु, गुरु आई और ठकुर, तो इसके क्या होता है, ठकुराइगे, लाज का जो नियम है, दस्वा, वे व्योसाई सुचपुलिंग सब्दों में, इन प्रत्ये जोडने पर रेस्रीलिंग होता है, क्या लिखना है, सिर्फ इन प्रत्ये की जोडना है, ये हस्वाई है, मैंने एसा नहीं इसके बाद गवाला जोगिया चलाते है, तो वेब्या हो जाएगा, गवाले, धोबी, धोबी, और उसके बाद फिखारी है, तो वेब्या बन जाएगा, दिखारी तो इसी प्रकार व्योसाई सुचब अगर बुलिंग सब्दों है तो इसके पीछे हम इन सब्द जोड़ देते हैं तो वे भी हमारा स्ट्रीलिंग बन जाएगा तो यहाँ पे मैंने लिनक परिवर्तन के आपको कुछ-दोज नियम बताए तो यह सारे के सारे नियम आपको देखना है स्मझना है और इसके प्रेक्टिस के रुप में आपको हो उधामति कर आपको इसका पुलिंग में से स्रीlling बनाना है तो यहां पे जो लिंक परिवर्तन क का हमारा जो पॉइंट के वे खत्म होता है